अनोखी के साथ होगा हादसा, देवी देगी धक्का। Star Plus के शो shaurya aur anokhi ki kahani में अब एक ऐसा पल आने वाला है जब देवी अपनी नफरत की सारी हदों को पार करते हुए अब अनोखी के साथ एक ऐसा हादसा कर देने वाली है जिसके बाद तो बेचारी अनोखी इतनी घायल हो जाएगी कि वो ठीक से खड़ी भी नहीं हो पाएगी। यानी कि अब देवी जब अनोखी की ये सब बातें सुनेगी कि वो नौकरी करना चाहती है, करियर में आगे बढ़ना चाहती है, कुछ बनना चाहती है, तो अब देवी को ये सारी बातें बिल्कुल भी हजम नहीं होने वाली है। और अब देवी को इतना ज़्यादा गुस्सा आएगा अनोखी से कि अब वो अनोखी को सीढ़ियों से धक्का मार देने वाली है और अब इतनी बुरी तरीके से सीढ़ियों से नीचे गिरेगी अनोखी कि उसके सर पर चोट भी आ जाएगी और अब हादसे की शिकार होती हुई नज़र आने वाली है अनोखी, जिसके साथ ही अब देवी का घटिया चेहरा अब सामने आता हुआ नज़र आने वाला है। और अब अनोखी ये समझ जाएगी कि वो कितनी बड़ी गलती अब कर बैठी है, जिसके साथ ही अनोखी की हालत अब काफ़ी ज़्यादा ख़राब होती हुई नज़र आने वाली है। और अब अनोखी ये सोचती हुई नज़र आएगी कि कहीं उसने कोई गलत फैसला तो नहीं ले लिया है shaurya से शादी करके, जिसके साथ ही अब अनोखी को जब हॉस्पिटल लेकर जाएगा shaurya, तब भी shaurya के ज़बां पर यही अब शब्द होने वाले हैं कि उसे ये नहीं लगता है कि बड़ी माँ और बड़े पापा गलत है। यानी कि अब अनोखी और shaurya के रिश्ते में धीरे धीरे कड़वाहट आती हुई नजर आने वाली है। तो क्या होने वाला अब शो की आगे की कहानी में जानने के लिए अभी सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल, लाइक कीजिए इस वीडियो को, कमेंट्स अपने व्यूज़ ज़रूर बताएं और साथ साथ हमारे चैनल की नोटिफिकेशन ऑन करना भी बिल्कुल भी ना भूलें।